Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान से तरीके से mutton curry की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आप मेरे वीडियो में लगातार बने रहें और लास्ट तक ज़रूर देखना इसको। और अगर इसके बाद में आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और कमेंट करके ज़रूर बता देना कि कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ आज की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे ये mutton लिया है, एक किलो के करीब mutton लिया है। और mutton जब भी बनाएं बिल्कुल फ्रेश ही लेना है, क्योंकि फ्रेश mutton अच्छा बनता है। mutton को पहले ला के नहीं रखना चाहिए, क्योंकि mutton है वो पानी छोड़ने लग जाता है, जिससे उसका टेस्ट भी ख़राब होता है। तो मैंने चार प्याज कट कर लिए हैं, दो हरी मिर्ची कट कर ली है और ये मैंने लगभग 25 से 30 कलियाँ लहसुन की, जिसका हमने यहाँ पे पेस्ट बना लिया है। ये लिया है मैंने यहाँ पे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेंगे और एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। ये मैंने यहाँ पे लगभग ढाई से तीन चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर ली है। वैसे लाल मिर्ची पाउडर आप अपने हिसाब से रख सकते हो, कम या ज़्यादा। और दो चम्मच ही धनिया पाउडर लेंगे, क्योंकि धनिया पाउडर ज़्यादा नहीं लगे डालना चाहिए, क्योंकि इससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है ज़्यादा। और ये मैंने यहाँ पे खड़े मसालों में सिर्फ तेज़ पत्ता लिया है। आप चाहो तो सभी खड़े मसाले यहाँ पे डाल सकते हो, बट हम यहाँ पे नहीं डाल रहे हैं ज़्यादा खड़े मसाले। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ऑयल डालेंगे कुकर के अंदर। मैं यहाँ पे कुकर के अंदर बना रही हूँ, क्योंकि कुकर के अंदर फटाफट बन जाती हैं सभी सब्जियाँ भी ज़्यादातर कुकर के अंदर ही बनाती हूँ और mutton वगैरह भी अधिकतर कुकर के अंदर ही बनाती हूँ, क्योंकि टाइम किसी के पास नहीं होता, इसलिए कुकर के अंदर फटाफट बन जाती है। ऑयल मैंने यहाँ पे ढाई सौ एम एल के करीब डाल दिया। उसके बाद में तेज़ पत्ते डाल दिए हैं और उसके बाद में हम डालेंगे इसके अंदर फटाफट से प्याज डाल देंगे और प्याज को कर लेंगे अच्छे तरीके से फ्राई। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे प्याज को साथ हरी मिर्ची भी डाल देते हैं, क्योंकि हरी मिर्ची को भी हमें साथ में ही फ्राई कर देना है। और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छे से पकने देते हैं। जब तक हमारे प्याज और हरी मिर्ची अच्छे से पक जाते हैं, तब तक हमें मसालों को मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक बड़े बर्तन के अंदर लाल मिर्ची पाउडर डाल दी है, धनिया पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर और नमक पाउडर, नमक भी डाल देंगे और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम ग्रेवी बना के डालने वाले हैं। इससे क्या होगा, जो mutton है उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। पहले लोग यही करते थे और अक्सर गाँव में आजकल भी यही करते हैं। तो वास्तव में उनकी बनाई हुई हर चीज़ बहुत टेस्टी होती है। तो हमने यहाँ पे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करके पानी डाल के और अच्छा सा एक घोल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, घोल हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख पा रहे होंगे इधर हमारे प्याज है वो भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, कलर इनका बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। अब हमें इसके अंदर डाल देने हैं हमारे मसालों का घोल जो हमने बना के रखा है वो डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, क्योंकि जो बर्तन के अंदर हमने मसाले को अच्छे से मिक्स किया है उसमें मसाला चिपका हुआ रह जाता है, तो वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और चम्मच से चलाते हुए इस मसालों को अच्छे से पका लेंगे।
यहाँ पे आप गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए हाई कर सकते हो, अगर फटाफट आपको थोड़ी जल्दी है तो, क्योंकि मसालों को पकाना है हमें यहाँ पे जल्दी से। तो मसालों को पका लिया है। ये देखिए मसाले लगभग हमने यहाँ पे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाया है, लेकिन मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम करके पकाया है क्योंकि कम आंच में हर चीज़ अच्छी बनती है। और अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं लहसुन का पेस्ट और कर देते हैं इसको भी अच्छे से मिक्स। फ्रेंड, जब भी mutton या चिकन बनाओ तो लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी चाहिए, इससे बहुत टेस्टी mutton बनता है। और अब हमें क्या करना है, जब तक हमारे मसाले पकते हैं तब तक हमें करना है कि इसको धो लेना है अच्छे से mutton को। तो लगभग चार से पाँच बार इसको अच्छे से धो लेंगे तभी mutton है वो अच्छे से वॉश हो पाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है यहाँ पे, और mutton हमारा अच्छे से वॉश भी हो चुका है। और ये देखिए इधर हमारे मसाले हैं वो भी बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुके हैं। ऑयल है वो ऊपर आ जाता है जब भी मसाले पकते हैं। तो अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं mutton, और ये देखिए mutton डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर देखिए कितना शानदार कलर आया है, बहुत ही अच्छा कलर आया है mutton का। और कलर से ही अंदाज़ा लग जाता है कि खाने में कितना टेस्टी बना होगा। तो जो चीज़ें हमारी आंखों को अच्छी लगती हैं वही चीज़ हमें खाने में भी टेस्टी लगती है। तो बस mutton को अच्छे से मिक्स कर दिया है और mutton और मसाले अच्छे से मिक्स भी हो चुके हैं। अब हमें पानी नहीं डालना है इसके अंदर, अभी हमें इसको थोड़ा सा पका लेना है, उसके बाद में पानी डालेंगे। तो हमने यहाँ पे लगभग चार से पाँच मिनट तक mutton को अच्छे से पका लिया है। आप देख पा रहे होंगे मसाले डालने के बाद में, और अच्छे से पका लिया है। इससे mutton के अंदर जितना भी पानी था mutton ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया है। ये स्टेप करने आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से mutton का स्वाद है वो ज़्यादा बढ़ेगा। तो वापस से हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया और वापस से इसके अंदर अच्छे से पका लिया है इसको। तो बस mutton हमारा यहाँ पे सेवेंटी परसेंट तक अच्छे से पक चुका है। और ये देखिए कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है mutton का काफ़ी अच्छे तरीके से। और आपको दिखा देती हूँ, mutton ने अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है पूरे मतलब मसालों को और बहुत ही अच्छा। अगर आपको mutton सूखा चाहिए, अगर पानी ग्रेवी वाला नहीं चाहिए तो बस आप कुकर के अंदर डाल के इनको और ढक्कन लगा के और सीटी लगवा लीजिए लगभग चार से पाँच, इस इतने में आपका mutton बनके तैयार हो जाएगा। लेकिन हमने यहाँ पे क्या किया है, इसके अंदर ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। तो mutton को वापस से मिक्स कर देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना शानदार mutton बनके हमारा तैयार हो चुका है। बहुत ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार mutton बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है।
तो बस हमने यहाँ पे mutton को अच्छे से पका लिया है। आधे से ज़्यादा हमारा mutton पक के तैयार हो चुका है और आप जितना भी इसके अंदर पानी देख रहे हो पूरा का पूरा पानी mutton का ही है। तो mutton अपने खुद के पानी में अच्छे से पक चुका है, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हुआ हो गया फ्रेंड्स। बहुत टेस्टी mutton बनके तैयार हुआ है हमारा। तो आप है ना, कई दिनों अभी जो श्रावण चल रहा था तो अभी उसके उसमें मुझे नहीं लगता किसी ने mutton बनाया होगा, लेकिन आप एक महीने बाद में इस mutton को ज़रूर बनाना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने बनेगा। और बनाने का तरीका है वो बहुत ही आसान है, हर कोई इसको बना के खा सकता है, बहुत टेस्टी है, बिल्कुल सिंपल सा तरीका है और जल्दी बन जाता है। लगभग आपको 20 से 25 मिनट तो लग ही जाएंगे, लेकिन इतना टाइम लगना तो बनता है। तो अब हमने इसके अंदर पानी डाल दिया था। पानी हमने यहाँ पे गर्म किया हुआ डाला है, क्योंकि जो टेम्परेचर लेवल है वो इक्वल रहे, इसीलिए हमने पानी गर्म करके डाला है। अगर हम ठंडा पानी भी डाल सकते हैं वैसे तो, लेकिन टेम्परेचर डाउन आ जाएगा और mutton बनने में एक तो ज़्यादा टाइम लगेगा और टेस्ट में भी बहुत फ़र्क पड़ेगा, इसलिए गर्म पानी करके ही डालना है। और मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया था लगभग तीन से चार गिलास के अंदर। वैसे वेट के हिसाब से देखें तो तीन सौ एम एल के करीब मैंने पानी डाल दिया था। और पानी को अच्छे से मिक्स करने के बाद में चार सीटी लगवा ली है, फटाफट बता देती हूँ। चार सीटी के बाद में हमारा जो mutton है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। ज़रूरी नहीं है कि मैंने यहाँ पे चार सीटी लगवाई तो आप भी चार ही लगवाइए, आप इसको एक पीस निकाल के चेक कर लीजिए, उसके बाद में देख लीजिएगा पका हुआ तो ठीक है, वरना आप इसको और सीटी लगवा लेना। तो बस हमने यहाँ पे इसको चेक कर लिया है तो और अलग बर्तन में निकाल देते हैं। हमारा बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा mutton curry की रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। इसके कलर से ही अंदाज़ा लग रहा है कितनी शानदार mutton curry बनी होगी, बहुत टेस्टी बनी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस mutton curry की रेसिपी को, खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनी है और बनाने का तरीका तो आपने देखा ही है, बहुत ही आसान सा है। तो ओके फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।